इस बार लोकसभा चुनाव में महिलाओं ने अच्छा प्रदर्शन किया है। दरअसल आपको बता दें कि बिहार में 25 साल बाद पांच महिला सांसद होगी और राजद ने छह महिला कैंडिडेट को अपना सिंबल दिया था और वहीं जेडीयू ने भी दो महिला कैंडिडेट को अपना सिंबल दिया था और इसके साथ ही एलजेपीआर ने भी दो महिलाओं को कैंडिडेट पर अपना सिंबल दिया था, दो महिला कैंडिडेट को अपना सिंबल दिया था। लेकिन वहीं देखा यह जा रहा है कि राजद को नुकसान हुआ है। राजद ने जो छह महिला कैंडिडेट को अपना सिंबल दिया था उसमें से सिर्फ एक महिला कैंडिडेट ही जीत पाई है और वहीं जेडीयू ने जो दो महिलाओं को उतारा था वो दोनों महिला जीत दर्ज की है और इसके साथ ही एलजेपीआर से शांभवी चौधरी और वीणा देवी दोनों ने जीत दर्ज किया है। दोनों की अच्छी जीत हुई है और वहीं राजद को भारी नुकसान हुआ है। बिहार में 25 साल बाद पांच महिला सांसद होगी। इससे पहले 1999 के लोकसभा चुनाव में बिहार से पांच महिला सांसद बनी थी। हालांकि तब बिहार और झारखंड एक थे और ऐसे में बिहार झारखंड के बंटवारे के बाद यह पहला अवसर है जब एक साथ पांच महिला जीत हासिल कर लोकसभा पहुंच रही है। इससे पहले वर्ष 2019 में तीन महिला सांसद को जीत प्राप्त हुई थी। वहीं लोकसभा चुनाव 2024 में इस बार महिलाओं ने अच्छा प्रदर्शन किया है। इस चुनाव में उनतालीस महिला उम्मीदवार मैदान में थी और महागठबंधन ने छह जबकि एनडीए ने चार महिला उम्मीदवार उतारे थे। एनडीए की प्रत्याशियों ने शत प्रतिशत जीत हासिल की और वहीं राजद से एक ने जीत हासिल की है। भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस और वामपंथी दलों ने भी किसी महिला उम्मीदवार को मैदान में नहीं उतारा और इस बार के लोकसभा चुनाव में मीसा भारती को पाटलिपुत्र से और रोहिणी आचार्य को सारण से, रितु जायसवाल को शिवहर से और बीमा भारती को पूर्णिया से और इसके साथ ही अर्चना रविदास को जमुई से और अनीता देवी को नवादा से टिकट दिया गया था, लेकिन केवल मीसा भारती को ही जीत मिली। सिवान से निर्दलीय हिना शहाब ने अपनी ताकत दिखाई, वे मुख्य लड़ाई में रही और जेडीयू के बाद दूसरे स्थान पर हिना शहाब ही थे। और वहीं जेडीयू की दो महिला उम्मीदवार सिवान से विजय लक्ष्मी कुशवाहा और शिवहर से लवली आनंद दोनों ने ही जीत हासिल की। और वहीं लोजपा से दो महिला सांसद वैशाली से वीणा सिंह, समस्तीपुर से शांभवी चौधरी ने जीत दर्ज की। आंकड़ों से देखें तो इस बार के चुनाव में जदयू ने दो महिला को अपना सिंबल दिया और दोनों चुनाव जीतने में सफल रही। इसके बाद लोजपा ने भी दो महिला को अपना सिंबल दिया और दोनों ने जीत हासिल किया है, लेकिन इस मामले में राजद को नुकसान उठाना पड़ा है। राजद ने छह महिला कैंडिडेट को अपना सिंबल दिया था, लेकिन महज एक सीट पर ही यानी कि पाटलिपुत्र संसदीय क्षेत्र से सिर्फ मीसा भारती ने ही जीत दर्ज किया है, सिर्फ मीसा भारती जीती हैं। और आपको बताते चले कि राजद ने छह महिला कैंडिडेट को अपना सिंबल दिया था, लेकिन उसमें से सिर्फ एक महिला मीसा भारती ही जीत पाई है। और इसके साथ ही उधर जेडीयू ने दो महिला कैंडिडेट को अपना सिंबल दिया था और एलजेपीआर ने भी दो महिला कैंडिडेट को अपना सिंबल दिया था, लेकिन वहीं दोनों महिलाओं ने एलजेपीआर से भी और जेडीयू से भी जो दो महिला थी दोनों ने जीत दर्ज किया है। लेकिन सबसे बड़ी बात इसमें यह थी कि इस बार बीजेपी ने और इसके साथ ही कांग्रेस और वामपंथी के दलों ने किसी महिला कैंडिडेट को अपना सिंबल नहीं दिया था, लेकिन वहीं राजद ने छह महिला कैंडिडेट को अपना सिंबल दिया था, लेकिन उन्हें भारी नुकसान हुआ है। सिर्फ मीसा भारती ही जीत दर्ज कर पाई है। बाकी इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे First Bihar Jharkhand. अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें और अगर यही वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.